आज मैं जो आपके लिए फेस पैक लेके आई हूँ वो बहुत ज़्यादा सुपर इफेक्टिव है। अगर आपके फेस पर झाइयाँ हैं यानी pigmentation है, दाग धब्बे हैं, उन सभी को हटाने में ये फेस पैक बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। और जितनी भी चीज़ें हमने इसमें यूज़ की हैं वो आपके किचन में आपको आसानी से मिल जाएगी और उसी से ही आप अपनी स्किन को स्पॉटलेस और ग्लोइंग बना सकते हैं। कितनी भी पुरानी झाइयाँ यानी pigmentation हो, दाग धब्बे हों, उन सभी को हटाएगा ये फेस पैक। तो चलिए देख लेते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। फेस पैक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा चम्मच बेसन लिया है। बेसन हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा साफ बनाता है, ग्लोइंग बनाता है, दाग धब्बों को दूर करता है, अनचाहे बालों को हटाने में हेल्प करता है। आधा चम्मच हम इसमें गेहूं का आटा ऐड करेंगे। गेहूं का आटा ना सिर्फ रोटियां बनाने बल्कि हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाने का भी काम करता है। और ये दोनों चीज़ें आपको अपने किचन में आसानी से मिल जाएंगी। एक चौथाई चम्मच हम इसमें kasturi haldi ऐड करेंगे। kasturi haldi हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। अगर आपके पास kasturi haldi नहीं है तो आप किचन वाली हल्दी एक चुटकी ऐड कर सकते हैं। जितनी भी चीज़ें हमने इस फेस पैक को बनाने में यूज़ किया है वो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाती है, अनचाहे बालों को हटाने में हेल्प करती है और हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाने में हेल्प करती है। और यहाँ पर देखिए हमारा फेस पैक रेडी हो गया है। अभी हम इसको अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम अपने फेस को वॉश कर लेंगे और फेस पैक को अपने पूरे फेस पर हम लगा लेंगे और इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। ये फेस पैक आप डेली भी लगा सकते हैं नहाने से पहले या फिर जब भी आपको टाइम मिले तब लगा सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है इतना तो आप वीक में कम से कम तीन से चार बार इसको जरूर लगाएं। अगर आप इस तरह की home remedy यूज़ करते हैं तो आपको कभी भी पार्लर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डेली एक फेस पैक मैं अपने फेस पर अप्लाई करती हूँ और उसी की वजह से मुझे कभी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं दिखाई देती, क्योंकि मेरा फेस बहुत ज़्यादा ग्लोइंग दिखता है और मेरे फेस के सारे दाग धब्बे धीरे धीरे ख़त्म हो चुके हैं। और अगर आप भी इसी तरह से अपनी स्किन की केयर करेंगे तो आपको भी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फेस पैक को लगाकर हम इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पर देखिए मेरा फेस पैक सूख गया है। मैं इसको हल्का सा गीला करूंगी और पाँच मिनट की मसाज करूंगी। और फेस पैक उतारते समय आपको पाँच मिनट की मसाज जरूर करनी चाहिए, इससे आपकी स्किन टाइट बनी रहती है, ग्लोइंग बनी रहती है और धीरे धीरे आपके फेस के सारे दाग धब्बे गायब होने लगते हैं। पाँच मिनट की मसाज के बाद हम अपने फेस पैक को रिमूव कर लेंगे और फिर फेस वॉश कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैं आपके सामने अपने फेस पैक को रिमूव कर रही हूँ। रिजल्ट आप देख सकते हैं। इस फेस पैक का रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो आप इसको बनाकर जरूर ट्राई करना और इसके रिजल्ट मेरे साथ जरूर शेयर करना। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और फेस पैक को रिमूव करने के बाद मैं अपने फेस को वॉश कर लूँगी। और मैंने अपने फेस पर अभी कुछ भी नहीं लगाया है, आपके सामने ही मैंने अपने फेस पैक को रिमूव किया है। और आप इस फेस पैक को जरूर ट्राई करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।